नमस्कार, स्वागत है आपका Testbook सुपर कोचिंग पर और मैं हूं विनय अवस्थी। आज हम लोग चर्चा करेंगे Israel V/S Iran, जो कि सुर्खियों में चल रहा है। कहा जाता है कि Iran V/S Israel, जिसकी टेंशन वर्षों से चली आ रही है, और ये जो टेंशन है ये इनडायरेक्टली टेंशन अभी तक चली आ रही थी, लेकिन हाल ही में Iran ने Israel के ऊपर तोपों से बौछार कर दी है और अटैक कर दिया है डायरेक्टली। अब क्या होता है कि अगर ये महायुद्ध का आपका महायुद्ध की नौबत आती है तो क्या होगा, दुनिया दो गुटों में बंट जाएगी। कहा जाता है कि जो अमेरिका है वो Israel का साथ दे रहा है, और जो अगर Israel के साथ अमेरिका आ रहा है तो Iran के साथ में आपका रसिया आ रहा है, और अगर रसिया आएगा तो चाइना भी आ रहा है। अब देखना यह है, जो आज हमारा मेन पॉइंट है, कि किसके पास सैन्य पावर ज्यादा है। तो अगर थोड़ी देर के लिए यह मान लिया जाए कि Israel और Iran दोनों आमने सामने आते हैं और इनके साथ में कोई भी सुपर पावर देश जो है सामने नहीं आते हैं, साथ में नहीं आते हैं, और अगर इनके बीच में युद्ध छिड़ता है तो किसका सैन्य पावर ज्यादा होगा, किसके पास ज्यादा क्षमता है, आइए देखते हैं। और बाद में आपको यह कमेंट करके बताना होगा कि कौन है किससे आगे। चलिए जी, तो बात करेंगे Israel V/S Iran की, कौन सैन्य क्षमता में ज्यादा है, और यह जानकारी आप लोगों तक होनी चाहिए। तो कुछ डाटा है जिनके माध्यम से हम लोग बात करने वाले हैं। अगर मैं बात करूं Israel और Iran में, तो एक्टिव पर्सनल जो है एक लाख सत्तर हजार Israel के पास है। Iran की बात करूं तो छह लाख दस हजार Iran के पास है। अगर रिजर्व फोर्सेस की बात करूं तो चार लाख पैंसठ हजार Israel के पास और तीन लाख पचास हजार लगभग Iran के पास है। पैरामिलिट्री की बात करें तो पैंतीस हजार जो है Israel के पास है और दो लाख बीस हजार Iran के पास है, जिसमें Iran का पल्ला यहां पे भारी हो रहा है। अगर मैं एयर पावर की बात करूं, यह बात किसकी थी अभी तक हम लोगों ने मिलिट्री स्ट्रेंथ की बात की। अगर हम लोग एयर पावर की बात करें तो टोटल एयरक्राफ्ट अगर Israel की बात करें तो 612, जिसमें Israel आगे है, और Iran की बात करें तो पांच सौ इक्यावन एयरक्राफ्ट, टोटल एयरक्राफ्ट आपके Iran के पास है। अगर मैं फाइटर एयरक्राफ्ट की बात करूं तो 241 एयरक्राफ्ट जो है वो आपके Israel के पास है, और लगभग आपके एक सौ छियासी एयरक्राफ्ट किसके पास है, फाइटर एयरक्राफ्ट आपके Iran के पास है। स्पेशल मिशन एयरक्राफ्ट की बात करें तो 23 Israel के पास है और 10 Iran के पास है। ट्रेनर एयरक्राफ्ट की बात करें तो एक, एक सौ पचपन Israel के पास और 102 Iran के पास है। टैंकर फ्लीट की बात करें तो 14 Israel के पास है और 7 Iran के पास है। हेलीकॉप्टर्स जो आपके लड़ाकू हेलीकॉप्टर्स होते हैं, 146 Israel के पास, एक सौ उनतीस Iran के पास है। और अटैक हेलीकॉप्टर्स जो हैं 48 Israel के पास और 13 Iran के पास है। अगर हम बात करें किसकी, लैंड फोर्सेस की, कि लैंड फोर्सेस किसके पास ज्यादा है जो जमीनी स्तर पे युद्ध करते हैं, तो टैंक्स की अगर हम बात करें तो Israel के पास 1370 टैंक्स है और एक हजार नौ सौ छियानवे मतलब उन्नीस सौ छियानवे Iran के पास है। व्हीकल्स की बात करें तो 43,407 Israel के पास और पैंसठ हजार सात सौ पैंसठ ईरान के पास है। सेल्फ आर्टिलरी जो है आपकी वो 650 Israel के पास और 580 ईरान के पास है। और जो रॉकेट आपकी आर्टिलरी है वो 150 Israel के पास और 775 ईरान के पास। अगर हम बात करें नेवल फोर्सेस की, जो नेवी वाली फोर्सेस होती हैं, तो यहाँ आप देख रहे होंगे फ्रेगेट्स आपके ज़ीरो हैं Israel के पास, लेकिन ईरान के पास सात हैं। और आपके जो ये क्वार्टर्स हैं आपके सात Israel के पास हैं और तीन ईरान के पास हैं। सबमरीन्स पाँच Israel के पास हैं और 19 जो है वो ईरान के पास है, मतलब सबमरीन में ईरान आगे है। पेट्रोल वेसल्स की बात करें तो 45 आपकी Israel के पास है और 21 जो है वो ईरान के पास है। और जो माइन आपकी होती माइन वारफेयर, वो ज़ीरो Israel के पास है और एक ईरान के पास है। तो ये आपकी नेवल फोर्सेस थी। तो सारे फोर्सेस का डाटा आपको बताया मैंने, और ये जो डाटा लिया गया है ये आपका आ, इसका जो सोर्सेज है वो आपको मैं दिखा दूँ ये कहाँ से लिया गया है। आप देख रहे होंगे ग्लोबल फेयर आपका फायर पावर से लिया गया है, ये इंडेक्स से लिया गया है, ये जो डाटा है आपका। तो अब आपको कमेंट करके मुझे ये बताना है, आपको कमेंट करके ये बताना है कि पावर किसकी ज़्यादा है। आपने दोनों का देखा कि किसके पास नेवल फोर्सेस कितने हैं, लैंड फोर्सेस कितने हैं, आपके एयर फोर्सेस कितने हैं, तो टोटल आपको बताना है किसका पलड़ा होने वाला है भारी। और दुआ कीजिएगा कि ये महायुद्ध की नौबत ना आए, शांति वातावरण हो जाए। और ये भी मुझे कमेंट करके बताइएगा कि जैसे Israel और यूक्रेन में जब आपका युद्ध हुआ था, सॉरी जो आपका रशिया और यूक्रेन में जो आपका युद्ध हुआ था, तो उसमें भारत जो है तटस्थता का काम कर रहा था। तो Israel और ईरान का अगर युद्ध होगा तो यहाँ भी भारत तटस्थता का काम करेगा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि ये जानकारी आपको कैसी लगी, और इसी जानकारी, ऐसी जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डेली हम लोग आपके सामने आते रहेंगे। Thank you so much सभी को, bye bye, tata, take care, धन्यवाद सभी को।